आज किचन की ऐसी टिप्स एंड tricks आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो आपके किचन में रोज़ काम आएंगे और आपके सामान को ख़राब होने से भी बचाएंगे। तो आपके लिए ये kitchen tips हेल्पफुल रहे तो आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। सबसे पहले किचन टिप है दही को लेकर। जब भी हम विंटर्स में दही को सेट होने के लिए रखते हैं तो ये देखिए कभी-कभी ऐसा हाल हो जाता है कि दही सेट हो ही नहीं पाता और जो दूध है वो वेस्ट हो जाता है। अब ये दूध किसी काम का नहीं है। तो इस दूध को वेस्ट होने से बचाने के लिए हमने एक बर्तन लिया है, इसे हम गैस पर रख देंगे और इसमें डालेंगे हम पानी। पानी को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है एकदम बॉइलिंग पॉइंट तक। देखिए पानी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो मैंने यहाँ पर एक टॉवल लिया है, इसके ऊपर हम ये बर्तन रखेंगे और अब ये टिफ़िन रख देंगे जिसमें हमने दही को सेट होने के लिए रखा था। अब फिर हम इस बर्तन को अच्छे से कवर कर देंगे और फिर से मैंने इसे टॉवल से ढक दिया है। अब आप इसे एक से डेढ़ घंटे तक ऐसे ही रहने दें, इसे बिल्कुल भी ना हिलाएं। और एक घंटे के बाद मैंने इसे चेक किया है। अब इस टिफ़िन को हम खोल करके देख लेते हैं। तो एक घंटे के अंदर ये दही अच्छे से सेट हो चुका है। जब आप इसे फ्रिज में रख देंगे ना तो ये एकदम ठीक हो जाएगा। तो है ना बहुत ही यूनिक किचन टिप। तो इस टिप को आप विंटर्स में ज़रूर से आजमा करके देखें, हंड्रेड परसेंट वर्क करती है। तो नेक्स्ट किचन टिप है ये एडजस्टेबल फ्रिज स्टोरेज रैक, जिनका आप मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं। तो इनका यूज़ हम फ्रिज में ही नहीं, किचन को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए भी कर सकते हैं। तो ये बहुत ही यूज़फुल लगी मुझे। और इन बास्केट्स में आप इस तरीके से स्पून्स, नाइफ़ और रख सकते हैं और किचन की सेल्फ पर इस तरीके से लगा सकते हैं, जो आपके स्पेस को भी बचाएंगी। तो इन बास्केट्स में आप वेजिटेबल्स भी रख सकते हैं और किचन के कुछ सामान भी रख सकते हैं। ये देखिए। और इस प्रोडक्ट को बाय करने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट किचन टिप है लौकी के लिए। कई बार क्या होता है, हमें लौकी को आधा ही यूज़ करना होता है और आधा हम फ्रिज में रख देते हैं, लेकिन वो आगे से ऑक्सीडाइज हो जाती है। तो लौकी को काली होने से बचाने के लिए हम लेंगे एक फॉइल पेपर और जो बाकी की बची हुई लौकी है इसके ऊपर हम इस तरीके से फॉइल पेपर को लगा देंगे। अब आप इस लौकी को ज़्यादा दिन तक फ्रेश रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। और ये वेजिटेबल इंस्टेंट यूज़ करने के लिए मैं इन्हें इन्हीं बास्केट में रखती हूँ, जिससे कि मैं क्विकली इन्हें निकाल सकूँ। तो इसे भी मैंने फ्रिज में रख दिया है इस बास्केट में। नेक्स्ट किचन टिप है एप्पल के लिए। एप्पल को कट करने के लिए आप इस तरीके से पीलर लें, जो हम आलू छीलने के लिए लेते हैं ना, वही पीलर है ये। इस पीलर को हम एप्पल के बीचों बीच इस तरीके से घुमाएंगे, ये देखिए, और एप्पल के नीचे के सिरे तक इसे घुमाएंगे और ये देखिए एप्पल के जो सीड्स हैं वो एकदम अलग हो जाएंगे। तो बिना एप्पल कटर के भी आप एप्पल के सीड्स को ऐसे अलग कर सकते हैं।
नेक्स्ट टिप है आंवले के लिए। आंवले को जब भी हम खाते हैं तो हम उसे बॉईल करते हैं। ऐसा करने से आंवले के जो बेनिफिट्स हैं वो हमें प्रॉपर नहीं मिल पाते। तो इसके लिए आंवले को आप स्टीम करें और आंवले को स्टीम करने के लिए आप प्रेशर कुकर में थोड़ा सा पानी ऐड करें और इस तरीके का कोई भी बाउल ऐड करें और दो से तीन विशल दिलाएंगे तो आंवला एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, जिससे आप आंवले के प्रॉपर बेनिफिट ले सकते हैं। और मैंने अपने चैनल पर आंवले की बहुत सारी रेसिपीज़ डाली हैं, आप चाहें तो उन्हें चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट किचन टिप है किचन को ऑर्गेनाइज करने के लिए और ये है मॉड्यूलर किचन ड्रॉअर। इसमें आप बहुत सारा किचन का सामान रख सकते हैं, चाहे वो वेजिटेबल्स हो या फिर ग्रोसरी का सामान हो। तो देखिए इसको असेंबल करना भी बहुत ही आसान है। और इस ड्रॉर में आपको तीन से चार ऑप्शन भी मिलते हैं, जैसे कि आप इसे या तो टू रैक का भी परचेज़ कर सकते हैं या फिर फाइव रैक तक भी परचेज़ कर सकते हैं। तो ये किचन ड्रॉर जिसमें मैंने अपने किचन का सामान रख रखा है, इसमें आप बर्तन रख सकते हैं, बच्चों की स्टडी का सामान रख सकते हैं या फिर वेजिटेबल्स भी रख सकते हैं। तो ये किचन ड्रॉर किचन को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए एकदम परफेक्ट है और ये यूज़फुल किचन ड्रॉर का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट टिप है आलू के लिए। आलू को जब भी हम बॉईल करते हैं तो उसके जो छिलके उतारना है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है, क्योंकि हमें एक एक करके इसका छिलका उतारना पड़ता है। तो इस काम को फास्ट करने के लिए आप एक नाइफ़ से आलू पर इस तरीके से कट लगा दीजिए और फिर दोनों साइड से आप छिलके को उतारिए। इस तरीके से हम आलू को एक बार में ही पील कर सकते हैं। तो देखा, ये आलू छीलने का तरीका आपका टाइम भी बचाएगा, ये देख सकते हैं आप। तो कैसे लगे आपको ये आज के किचन टिप, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। के लिए ये टिप्स थोड़े से भी हेल्पफुल रही हों तो video को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए। Thanks for watching.